आज का इतिहास एक फरवरी 2022 एक फरवरी की महत्वपूर्ण घटनाएँ। सत्रह लॉर्ड कॉर्नवालिस ने भारत के गवर्नर जनरल बने। 1790 न्यूयॉर्क शहर में पहली बार Supreme Court of the United States का आयोजन किया गया। सत्रह सौ तिरानवे फ्रांस ने यूनाइटेड किंगडम और नीदरलैंड पर युद्ध की घोषणा की। सत्रह सौ सत्तानवे लॉर्ड कॉर्नवालिस ने बंगाल के गवर्नर जनरल के पद की शपथ ली। 1814 फिलीपींस में ज्वालामुखी फटने से करीब 1200 लोगों की मौत हुई। 1827 कलकत्ता बंगाल क्लब की स्थापना हुई। 1835 ईस्ट इंडिया कंपनी ने दार्जिलिंग को सिक्किम से पट्टे पर लिया। 1835 मॉरिशस में गुलामी प्रथा का समापन हुआ। 1855 ईस्ट इंडिया रेलवे का विधिवत उद्घाटन हुआ। अठारह सौ इक्यासी दिल्ली के सबसे पुराने कॉलेज सेंट स्टीफन कॉलेज की स्थापना हुई। अठारह सौ चौरासी डाक बीमा योजना लागू हुई। अठारह सौ चौरासी ऑक्सफोर्ड इंग्लिश डिक्शनरी का पहला वॉल्यूम ए टू आंट का प्रकाशन हुआ। 1908 पुर्तगाल नरेश कार्लोस प्रथम और युवराज लुइस फिलिप की लिस्बन में हत्या हुई तथा मैनुअल द्वितीय शासक बने। 1922 महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन तेज करने की जानकारी भारत के वायसराय को दी। 1924 यूएसएसआर ने यूनाइटेड किंगडम को मान्यता प्रदान की। 1924 ब्रिटेन ने सोवियत संघ को मान्यता प्रदान की। 1941 आर्मी डेंटल कॉप्स का गठन हुआ। उन्नीस सौ उनचास प्रेस ट्रस्ट ऑफ़ इंडिया ने एसोसिएटेड प्रेस ऑफ़ इंडिया का अधिग्रहण कर लिया। उन्नीस सौ तिरपन नीदरलैंड, बेल्जियम, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड में आई बाढ़ से 2500 से ज़्यादा लोगों की मौत हुई, जिसमें सिर्फ़ नीदरलैंड से ही 1836 लोग मारे गए। उन्नीस सौ छप्पन दक्षिण अफ्रीका ने सोवियत संघ के वाणिज्य दूतावास के कर्मचारियों को वापस बुलाने की मांग की। उन्नीस सौ अट्ठावन मिस्र और सीरिया को यूनाइटेड अरब रिपब्लिक में मिला लिया गया, जो कि 1961 तक बना रहा। उन्नीस भारत में यूनिट ट्रस्ट की स्थापना हुई। उन्नीस सौ बहत्तर भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विमान पत्तन प्राधिकरण का गठन हुआ। उन्नीस सौ चौहत्तर साओ पाउलो ब्राज़ील में 25 मंजिल बैंक की इमारत में आग से 227 लोगों की मृत्यु हो गई। उन्नीस सौ चौहत्तर कुआलालंपुर को संघीय क्षेत्र घोषित किया गया। उन्नीस सौ छिहत्तर राष्ट्रीय संवाद समिति समाचार का गठन हुआ। 1977 भारतीय तटरक्षक बल का गठन हुआ। 1977 भारत के पहले राष्ट्रीय खेल संग्रहालय दिल्ली की स्थापना हुई। उन्नीस चौदह वर्षों तक निर्वासित जीवन बिताने के बाद अयातुल्ला खुमैनी का ईरान आगमन हुआ। उन्नीस मोहम्मद अजरुद्दीन ने कानपुर में शतक लगाकर लगातार तीन टेस्टों में शतक का विश्व रिकॉर्ड बनाया। उन्नीस सौ इक्यानवे, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में भूकंप से करीब 1200 लोगों की मौत हो गई। उन्नीस सौ बानवे, भोपाल के मुख्य न्यायाधीश ने यूनियन कार्बाइड के पूर्व सीईओ वॉरेन एंडरसन को फरार घोषित किया। भोपाल गैस त्रासदी। उन्नीस सौ बानवे केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को नया नाम राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली दिया गया। उन्नीस सौ चौरानवे, जोस अनाला लेसो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार के प्रथम उच्चायुक्त नियुक्त हुए। उन्नीस सौ अट्ठानवे, पीटर कोर्डा ने मार्सिलो रियोस को हराकर ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस चैंपियनशिप का खिताब जीता। उन्नीस सौ निन्यानवे अंतर्राष्ट्रीय इस्लामी धर्म सभा का टांगी बांग्लादेश में आयोजन हुआ। 1999 पाकिस्तान उच्च न्यायालय द्वारा प्रमुख अखबार जंग के प्रकाशन हेतु आदेश जारी। 2002 अमेरिकी पत्रकार डेनियल पर्ल की आतंकवादियों ने सिर कलम करके हत्या की। 2003 अंतरिक्ष से वापस लौटते वक्त हुई कोलंबिया यान दुर्घटना में भारत की कल्पना चावला सहित सात अंतरिक्ष यात्री मारे गए। 2004 सऊदी अरब में हज यात्रा के दौरान मची भगदड़ में दो सौ इक्यावन लोगों की मौत और 244 घायल हुए। 2005 नेपाल नरेश ज्ञानेंद्र ने प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा को हटाकर तीन वर्ष के लिए सारे कार्यकारी अधिकार अपने पास लिए। 2006 संयुक्त राज्य अमेरिका ने 10 वर्षीय अमेरिकी प्रतिस्पर्धी योजना की घोषणा की। 2007 इफ्को ने जॉर्डन कंपनी जेपीएम के साथ संयुक्त उद्यम स्थापित करने का निर्णय लिया। 2009 चार देशों के Punjab gold cup hockey tournament में भारत ने न्यूजीलैंड को दो ज़ीरो से हराया। 2009 मेलबर्न, ऑस्ट्रेलिया में भारत के महेश भूपति और सानिया मिर्ज़ा की जोड़ी ने पहली बार मिक्स्ड डबल का खिताब जीता।